दोस्तों, आज 12 अगस्त 2022 को डीसीडब्ल्यू लिमिटेड के क्वार्टर वन के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है। तो चलिए हम लोग इसके रिजल्ट को एनालाइज करते हैं। ये इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं। मैं फिगर्स को करोड़ में कन्वर्ट कर बताऊंगा, except earning per share. Q1 में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन सात सौ अड़सठ करोड़ पैंसठ लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये सात सौ सात करोड़ तेईस लाख था और प्रीवियस Q1 में ये पाँच सौ बीस करोड़ पचास लाख था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग अड़तालीस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये नौ परसेंट बढ़ा है। Q1 में टोटल इनकम सात सौ इकहत्तर करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये सात सौ आठ करोड़ पचपन लाख था और प्रीवियस Q1 में ये पाँच सौ बाईस करोड़ चौहत्तर लाख था। टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर सैंतालीस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये नौ परसेंट बढ़ा है। Q1 में profit before tax and before exceptional item छिहत्तर करोड़ सत्रह लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये बावन करोड़ उन्नीस लाख था और प्रीवियस Q1 में ये छः करोड़ उन्यासी लाख था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक हज़ार बीस परसेंट की बढ़त है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये छियालीस परसेंट बढ़ा है। Q1 में नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अंठावन करोड़ सतहत्तर लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये सैंतालीस करोड़ सतहत्तर लाख था और प्रीवियस Q1 में ये तेरह करोड़ सैंतीस लाख था। तो पैट या नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तीन सौ उनचालीस परसेंट की बढ़त है और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये तेईस परसेंट बढ़ा है। तो पैट में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छी खासी बढ़त हुई है, लेकिन ये net profit after exceptional item है। आप यहाँ देखिए क्वार्टर वन में चौदह करोड़ तिहत्तर लाख का एक्सेप्शनल गेन बुक किया गया है और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर वन में तेरह करोड़ नब्बे लाख का। अगर हम लोग इस एक्सेप्शनल गेन को हटा दें तो क्वार्टर वन में नेट प्रॉफिट चौवालीस करोड़ का होगा और प्रीवियस क्वार्टर में नेट प्रॉफिट लगभग अड़तालीस करोड़ का है और प्रीवियस ईयर के Q1 में नेट लॉस तिरपन लाख का होगा। तो अगर हम लोग एक्सेप्शनल गेन को हटा दें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नेट प्रॉफिट में तो कई गुना बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर नेट प्रॉफिट में लगभग आठ परसेंट की कमी दिखेगी। लेकिन इसके बावजूद भी इस कंपनी के रिजल्ट अच्छे हैं। Q1 में डाइल्यूटेड अर्निंग पर शेयर दो रुपये छः पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में एक रुपये तिरसठ पैसे था और प्रीवियस Q1 में ये इक्यावन पैसे था। तो अर्निंग पर शेयर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तीन सौ चार परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये छब्बीस परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर वन में इस कंपनी का एबिटा एक सौ चौबीस करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये सौ करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये उनसठ करोड़ साठ लाख था।
तो एबिटा में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 108% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी ये 24% बढ़ा है। तो एबिटा में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बहुत अच्छी बढ़त हुई है। और अगर हम लोग इस एबिटा के मार्जिन को देखें तो क्वार्टर वन में एबिटा का मार्जिन 16.13% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 14.16% था और प्रीवियस ईयर की Q1 में ये 11.44% था। तो एबिटा के मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छी खासी बढ़त हुई है। तो दोस्तों, हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का revenue from operation, PAT, EPS, EBITDA और मार्जिन, इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर अच्छी खासी बढ़त हुई है। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर हम लोग एक्सेप्शनल आइटम को एक्सक्लूड कर दें तो पैट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर थोड़ी गिरावट है, लेकिन मुझे इस कंपनी के रिजल्ट बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अब आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।